अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. I hope जी आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी खैरियत से हैं। और जी यहाँ पे मैंने जो है आज imli को भिगो के रखा हुआ है क्योंकि आज प्लान है imli ki chatni बनाने का। I hope आप लोग भी जो है ना रमज़ान की तैयारियों में लगे हुए होंगे, तो मैं भी स्लोली स्लोली जो है ना रमज़ान की तैयारियां कर रही हूँ। तो यहाँ पे आज जी imli ki chatni बनेगी और बाकी जो घर के काम शाम है वो सारे मैंने ख़त्म कर लिए थे, क्योंकि जब एक दफ़ा काम इंसान सारे ख़त्म कर लेना फिर किचन में जाके कुकिंग करना भी ना बड़ा ईजी लगता है और मज़ा भी आता है कि क्लीन क्लीन जगह पे जो इंसान है वो कुकिंग करे तो काफ़ी ज़्यादा ना अच्छा लगता है। तो जी रूम को जो डेकोरेट मैंने किया था वो मैंने आप लोगों को दिखा दिया था और मेरे बच्चों को इतना ज़्यादा ये रूम पसंद आ रहा है कि डे लाइट में अब वो लाइटें तो नज़र आ नहीं रही होती, लेकिन तब भी जो है उन्होंने ना लाइट्स ऑन की हुई हैं और इसी रूम में बैठे हुए हैं। तो मुझे भी काफ़ी ज़्यादा ना अच्छा लग रहा था, रमज़ान वाली फीलिंग आ रही थी। तो मैंने भी इन लोगों को कुछ नहीं कहा कि चले कोई बात नहीं, लाइट्स ऑन रखें, लेकिन अब बहुत ज़्यादा प्यारा लग रहा है, लाइट्स बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है। तो बड़ा ज़्यादा मज़ा आ रहा था, मुझे भी मज़ा आ रहा था और बच्चों को भी मज़ा आ रहा था। तो रात को ना ये ज़रा लाइट्स जो है वो ज़रा ज़्यादा अच्छी नज़र आती हैं, लेकिन डे टाइम में भी ना मतलब ऐसे ना रमज़ान वाली फीलिंग पूरे घर में ही आ रही है, क्योंकि Muscat में रह के क्या होता है कि घर में ही रहते हैं, कुछ ऐसे बाहर जो है ना इस तरह का एटमॉस्फेयर नहीं होता कि पता चले जी रमज़ान आ रहा है या कुछ ऐसा ना। तो यहाँ पे क्या है कि आपको खुद ही से ही कुछ ना कुछ माहौल भी क्रिएट करना है और वो जो है माहौल मैंने ये लाइट्स लगा के तो क्रिएट किया, बड़ा ही ज़्यादा मज़ा आ रहा है। तो जी अब मैं आ गई थी किचन में और यहाँ पे भल्ले बनेंगे। भल्ले कह लें इनको, पकौड़ियाँ कह लें, जो भी आप इनको कहते हैं वो कह लें, मैं इनको bhalla कहती हूँ। तो भल्ले बनेंगे। 2 कप की जो recipe मैं आपको दूंगी, 2 कप मैंने baisan लिया है और अच्छा करें कि आप इसको ना थोड़ा सा छान लें तो बहुत ज़्यादा ना अच्छे जो है वो भल्ले बनते हैं। तो खैर जी इसके अंदर जो चीज़ें जाएंगी वो मैं आप लोगों को बताती हूँ जी। इसके अंदर सबसे पहले मैंने डालना है नमक हाफ़ टी स्पून, लाल मिर्च हाफ़ टी स्पून, zeera powder half teaspoon और वन बाई फोर टी स्पून जो है वो बेकिंग सोडा जो है वो मैं डालूँगी। जो meetha soda होता है ना वो मैं डालूँगी, मतलब जो वो बेकिंग वाला है वो नहीं, मीठे सोडा जो है वो मैंने इसके अंदर ऐड किया है। और बस अच्छी तरह मिक्स करके तो अब इसके अंदर जो है आपने pani डालना है। अच्छा pani का बड़ा आपने ख्याल रखना है, थोड़ा थोड़ा करके डालना है, क्योंकि baisan आपको पता है कि इसमें थोड़ा सा ही pani जाए तो काफ़ी ज़्यादा जो है वो पतला पतला हो जाता है। हमने बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना, देख लें आप ये कंसिस्टेंसी आपके सामने है। और अब इसको क्या करना है कि अच्छी तरह से ना जी आपने इसको बीट करना है। इसको इतना आपने बीट करना है कि ये बिल्कुल देखें ये इसका कलर भी चेंज हो गया और ये क्रीमी सा फॉर्म है ना, ऐसे बिल्कुल लग रहा है जैसे कोई क्रीम सी है। इतना आपने बीट करना है। अगर तो आपके पास वो हैंड बीटर है तो तो आपको बहुत ज़्यादा इजी हो जाएगा, लेकिन अगर नहीं है मेरी तरह तो आप अपने हाथों का इस्तेमाल करें और इसको अच्छी तरह से बीट करें। तो मैंने भी यहाँ पे इसको अच्छी तरह से बीट किया, काफ़ी ज़्यादा मेहनत की है। और अब मैं इसको क्या करूँगी, थोड़ी देर के लिए इसको मैं सेट होने के लिए रख दूँगी, तकरीबन 1 घंटा देंगे।
तो जी यहाँ पे अब बना लेते हैं imli ki chatni. और imli ki chatni के लिए मैंने 100 ग्राम इमली ली थी और उसके अंदर मैंने एक कप पानी डाल के उसको भिगो दिया था और फिर उसका जो है मैंने सारी गुठलियाँ वगैरह निकाल दी और पानी जो है जो इमली का पल्प था वो मैंने जो है वो पैन में रखा है और एक कप पानी मैंने इसके अंदर और ऐड कर दिया है, यानी कि टोटल 2 कप पानी है। सबसे पहले आपने इसको बॉयल होने देना है। जब ये ऐसे बॉयल हो जाएगा पानी तो इसके बाद इसके अंदर हम चीज़ें शामिल करेंगे। तो बॉयल आ चुका है। अब इसके अंदर मैं डालूँगी जी जिंजर का एक टुकड़ा, छोटा सा है ये, हाफ इंच का टुकड़ा है, एक छोटा सा स्टिक जो है सिनेमन का, हाँ वन बाई फोर टी स्पून नमक, वन बाई फोर टी स्पून zeera powder और one by four teaspoon chilli flakes. ये तीनों चीज़ें मैंने इसके अंदर डाल दी और अब इसके अंदर जाएगी जी चीनी। अच्छा, चीनी का जो मैंने हिसाब किया था, ये जो चावल डालने वाले चम्मच होते हैं ये मैंने 2 डाले हैं और अब जो है हम इसको पकाने रख देंगे। हमने इसके अंदर कोई भी पानी ऐड नहीं करना। ये जो अभी पानी मैंने डाला था, दो कप पानी था, बस उसी के अंदर इसको पकाना है। कोई कॉर्नफ्लावर नहीं डालना, कुछ भी नहीं, इसी को ही हमने गाढ़ा करना है और इसी के साथ ही हमारी ना imli ki chatni बड़ी अच्छी सी बन जाएगी। अच्छा, थोड़ा सा जो है ना वन बाई फोर टी स्पून ही ज़ीरा, रोस्टेड ज़ीरा, वो मैंने जो है वो क्रश करके डाल दिया क्योंकि मैंने zeera powder भी डाला था तो बहुत ही थोड़ा सा मैंने डाला है। अच्छा, अभी जो है ना अच्छे से जो है वो चटनी पकने लगी थी तो मैंने चीनी चेक की, चीनी मुझे कम लगी तो हाफ़ जो है वो स्पून जो चावल डालने वाला स्पून होता है उसको मैंने जो है वो और इसके अंदर ऐड कर दिया है। आप यहाँ पे ना स्टेज पे चेक कर सकते हैं, जिस लिहाज से आप लोगों को ये मीठी खट्टी पसंद है तो वो जो है ना आप बैलेंस कर सकते हैं। हम लोग जो है हमारा फ्लेवर थोड़ा सा ना ज़्यादा मीठा हम लोग पसंद करते हैं तो मैंने इसलिए ज़्यादा डाली है। तो ज़रूर आप नमक भी चेक कर लीजिएगा और मीठा भी चेक कर लीजिएगा। बस यहाँ पे अब मैंने इसको गाढ़ा होने रखा हुआ और ये देखें जी अब ये इतनी कंसिस्टेंसी में आ गई थी तो मैंने इसका जो है फ्लेम ऑफ कर दिया, क्योंकि अब इसके बाद जो है अगर मैं और इसको पकाऊंगी तो बहुत ज़्यादा थिक हो जाएगी और जब जब ठंडी होगी तो बिल्कुल ही जम जाएगी। तो अभी जो है बस ये इतनी कंसिस्टेंसी इसकी बिल्कुल ठीक है और अब जब ठंडी होगी तो बिल्कुल परफेक्ट जो है ना ये चटनी बन जाएगी। तो माशाल्लाह से मेरी चटनी यहाँ पे रेडी है। इसको मैं रख दूँगी अब ठंडा होने के लिए, फिर मैंने इसको कर देना है जी स्टोर। तो जी अब वापस बारी आ गई जी भल्ले बनाने की, भल्ले पकौड़ियाँ बनाने की। एक दफ़ा दोबारा से जो है मैं बीटर चला दूँगी कि अच्छी तरह से ना दोबारा से मिक्स हो जाए सारा बैटर। और आप भी ऐसे कीजिएगा कि आप ना इसकी कंसिस्टेंसी जो है ना, अगर तो भल्ले बनाने हैं तो इतनी रखें, और अगर आपने वो पकौड़ियाँ जो छोटी छोटी सी पकौड़ियाँ होती हैं अगर वो बनानी है तो थोड़ा सा इसको पतला कर लें, क्योंकि जब वो आप जिस भी वो छाननी में से छान के तो वो पकौड़ियाँ बनाएंगे तो उसके अंदर ईजीली जो है ना वो आपका बेसन का बैटर चला जाएगा। तो मैंने भल्ले बनाने हैं तो इसलिए मैंने जो है ना इतना सा ही बस जो है वो इसकी कंसिस्टेंसी रखी थी। और imli ki chatni भी आपके सामने है गर्मा गर्म, देखिए ये पतली पतली सी लग रही है, लेकिन अभी जब ये फ्रिज में जाएगी बिल्कुल ठीक हो जाएगी।
अच्छा जी, अब यहाँ पे बन रहे हैं भल्ले और जो भी आपने शेप देनी है, मैं ऐसे छोटे छोटे राउंड जो है वो शेप दे रही हूँ, आपकी मर्ज़ी है जिस तरह से आपने बनाने हैं बना लें। अच्छा, आजकल क्या है ना कि सोशल मीडिया का दौर है, तो हम लोग भी यूट्यूब, इंस्टाग्राम वगैरह पे देखते रहते हैं, तो लोग जो है रमज़ान की प्रिपरेशन कर रहे हैं, जैसे मैं भी कर रही हूँ, मुझे भी आप लोग देखते हैं, तो क्या है कि ना एक हाइप सी लगती है हमें कि हाय जो है ना वो सब इतना कुछ बना रहे हैं तो हमने नहीं बनाया, और किस तरह से इतनी चीज़ें स्टोर करें। और क्या होता है कि फ्रिज तो हमारे पास एक है, मोस्टली लोगों के पास डीप फ्रीज़र भी होते हैं, तो वो तो आराम से जितना कुछ बनाएं अपनी मर्ज़ी से जो है वो स्टोर कर लें। लेकिन मेरे जैसे जो लोग हैं, आप लोग जैसे हैं, हमारे पास एक ही फ्रिज है, उसी फ्रीज़र में हमने गोश्त भी रखना है, उसी में हमने कबाब भी रखने हैं, उसी में हमने बर्फ़ भी रखनी है और उसी में हमने ये जो है ना स्टोर करने वाली चीज़ें भी रखनी है। तो हम लोग क्या करेंगे, अब हमारा भी दिल चाहता है जी रमज़ान की प्रिपरेशन करें, तो आप लोग भी ना मेरी तरह से एक काम करें कि थोड़ी थोड़ी चीज़ें बना के रख लें ताकि दिल की तसल्ली भी हो जाए कि हमने रमज़ान की प्रिपरेशन की है, कि बड़ी ना खुशी सी होती है, एक ऐसे फीलिंग सी जैसे आ रही होती है जी रमज़ान आ रहा है तो हम ये सारी तैयारियाँ कर रहे हैं, तो हमारी फ्रिज में जितनी स्पेस है वो भी यूटिलाइज़ हो जाएगी और हमें कोई टेंशन भी नहीं होगी। इसलिए मैं भी ना बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं बना रही, थोड़ी थोड़ी सी चीज़ें बना रही हूँ और बाकी इंशाल्लाह रमज़ान में भी बनाते रहेंगे। ऐसे तो कोई नहीं है कि बिल्कुल ही हमने काम ही नहीं करना, तो रमज़ान में भी हमारे काम शाम चलते रहेंगे और हमारी फ्रिज भी जो है ना जितनी सी उसकी स्पेस है वो भी यूटिलाइज़ हो जाएगी। तो आप लोग भी ना थोड़ी थोड़ी चीज़ें बना लें, अपनी फ्रिज के हिसाब से ही काम करें। मैं भी अपनी फ्रिज के हिसाब से ही काम कर रही हूँ। अभी ना हम लोगों ने कुछ ग्रॉसरी भी लेने जाना है तो ग्रॉसरी करके आऊँगी, तो थोड़े से समोसे और रोल भी बना के रखूँगी, तो वो भी आपके साथ रेसिपीज़ जो है वो शेयर करूँगी। मेरे जो ये भल्ले हैं ये तो बड़े ही खूबसूरत से तैयार हो गए हैं और मेरे बच्चों ने ना ऐसे ही थोड़े बहुत खाने भी शुरू कर दिए थे क्योंकि इसके अंदर बड़ा परफेक्ट सा जो वो नमक डला हुआ है, लाल मिर्च, मतलब बहुत परफेक्ट ये रेशो थी। आई होप कि आप लोगों के पास भी अगर आप मेरी रेसिपी फॉलो करेंगे तो बहुत ज़्यादा अच्छे बने। बिल्कुल परफेक्ट ये रेशो है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दोबारा बता रही हूँ कि मैंने वहाँ पर रेसिपी लिख दी है, तो आप लोग जो है वहाँ से भी देख के तो ये भल्ले जो है ट्राई कर सकते हैं। पकौड़ियाँ बनानी हैं, फुल्कियाँ बनानी हैं, वो आप ट्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पे जी मैंने सारे भल्ले बना लेने हैं और इनको जो है ना फिर मैं एयर टाइट बैग में डाल के तो मैंने इसको फ्रीज़र में रख देना है और इंशाल्लाह देखेंगे कब हम ग्रॉसरी भी करते हैं और बाकी चीज़ें भी जो है ना वो बनाना शुरू करती हूँ। तो जी ये था मेरा आज का व्लॉग, मेरी आज की रेसिपीज़ और ये रहा जी मेरा रूम। रात का व्यू बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, बहुत ज़्यादा अच्छी ये लाइट्स लग रही हैं। आई होप कि आपको मेरा व्लॉग अच्छा लगा होगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।